Naaptol की पाठशाला में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे मल्टीपर्पज़ कुकिंग पॉट के बारे में। इसे किस तरह इस्तेमाल करना है और किन चीज़ों का ध्यान देना है, मैं आपको बताऊंगी। मल्टीपर्पज़ कुकिंग पॉट को आप पानी गर्म करने के लिए, चाय बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें एक मैनुअल दी गई है और रेसिपी बुक भी दी गई है। जो चीज़ें रेसिपी बुक में मेंशन है, वो सभी चीज़ें इस पॉट में बन जाएगी। इस्तेमाल करने के लिए पहले इसमें पानी डालें, उसके बाद ही प्लग को पावर कॉर्ड के साथ लगा दें। आप पिन को एसी सॉकेट में डालें, स्विच ऑन करेंगे तो आपका पॉट चालू हो जाएगा। जब आपका खाना बन के तैयार हो जाए तो आपको स्विच को मैनुअली बंद करना है। अगर आपका पॉट ना चले तो आप इसकी पिन को फिर से इंसर्ट करके देखें, स्विच ऑन है या नहीं ये भी चेक कर लें। इस पॉट में ड्राई प्रोटेक्शन दिया गया है, यानी आपको पानी इस पॉट के अंदर डालने के बाद ही इसे ऑन करना है। अगर आपका खाना ज़्यादा गर्म हो रहा है तो किन चीज़ों का ध्यान देना है कि इसमें ऑटो कट ऑफ फीचर नहीं दिया गया है, यानी खाना बनाते वक्त आपको खाने पे ध्यान देना है। जैसे ही खाना बन जाए आपको टर्न ऑफ कर देना है। जिन रेसिपीज़ के बारे में इसकी रेसिपी बुक में दिया गया है, इसे सिर्फ और सिर्फ उन्हीं चीज़ों के लिए इस्तेमाल करें। आपको इस अप्लायंस को गीले हाथों से नहीं छूना है। सफाई करते वक्त किन चीज़ों का ध्यान देना है? पहले तो आप डिवाइस को ऑफ कर दें, इसे ठंडा होने दें, प्लग को सॉकेट से निकाल दें और सिर्फ अंदर के हिस्से को धोएं। इसकी पावर सॉकेट पानी के कांटेक्ट में ना आए। बाहर की बॉडी को आप एक गीले कपड़े से या टिश्यू से साफ कर सकते हैं। जब आप इसे सुखा रहे हो तो आप पिन सॉकेट का खास ध्यान दें। इसमें फ्लेमलेस और स्मोकलेस कुकिंग होती है। इस अप्लायंस को आप मल्टीपल चीज़ों के लिए यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि पानी गर्म करना, अंडे उबालना, चाय बनाना और वेजिटेबल मैगी भी बना सकते हैं। मल्टीपर्पज़ कुकिंग पॉट के कई सारे फ़ायदे हैं। ये आपको कहीं भी किसी भी हालात में कुक करने में हेल्प करता है, वो भी बिना गैस के और बिना किसी बर्तन के। अगर आपके मल्टीपर्पज़ कुकिंग पॉट को रिलेटेड जितनी भी क्वायरीज थी उसका सोल्यूशन मैंने दे दिया है। तो Naaptol की और प्रोडक्ट्स के बारे में जानकारी के लिए लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।